हेलो दोस्तों अभी हम वो कोशन करने वाले हैं जो की बोड एक्जाम में 2023 में सेट A में आया था और ये कोशन जो है दुदिया पाली में आथा क्लास 10 का हिंदी कोशन फर्स सिटिंग में जो आया था वो कोशन हम आपको करवा चुके हैं आप जाके देख सकते हैं चैनल पर देखें यहां पर है कि एक से सो तक के प्रशन संख्या आपको दिये गए हैं इसमें चार ऑप्शन हैं जिसमें की एक सही है सो में से आपको किसी 50 कोशन के एंसर देने है वो आपके कविता से भी, कहानी से भी या फिर व्याकन पॉर्टसन सबसे मिला कर हो सकता या फिर आप से जो बने आप उसको पहले बनाईए और OMR पे आपको बनाना है तो देखिए, यहाँ पहला कोशन है कि पूसकरनी किसकी रचना है तो पुसकरनी रचना है अग्याई की जिनका पूरा नाम था सचीदानन्द, हीरानन्द, वासायन अग्याई देखिए दोस्तो, जो भी चैप्टर साप में दिये गए रहते हैं जो लेखा कोते हैं, जो कभी रहते हैं उनका परिश्या आगे में दिया हुआ रहता है चैप्टर के पोयम या कहानी सुरोने से पहले जिनमें उनका जन्म रित्यू, मता पिता का नाम और उनकी रचनाई कौन-कौन सी हैं ये सब दीविरती और ये कोशन आता ही है आप इसको अंडरलाइन कर लीजिए यहां है गुरुनानक का जन्मस्थान ननकाना सहब अब कहा है ये अब पाकिस्तान में है रस खान किस राजवन्स में उत्पन हुए थे तो पठान राजवन्स में तीहू पूर सब्द का अर्थ क्या होता है तो तीनों लोग मनुष्य और सब्दा के विनास की अंतर व्यथा को अभिवेक्ट करने वाली कविता निम्न में से कौन है तो एक विक्ष की हत्या निम्न लिखित में से नगर संबेदना के कवी कौन है कूवर नारायन विरेन डंगवाल का पहला कविता संग्रह का प्रकाशित हुआ था सन 1991 में फर्स्ट पोर्शन में जो रहते हैं आप इसको ऐसे डिवाइट कीजिए कि इनका जो डेट ओफ बर्थ है उसको हम अलग कर लेते हैं उनका डेट ओफ डेथ है उसको अलग कर सकते हैं गई है तो कवी ने कहा से नदियां मैदान बंगाल के बुलाएंगे मैं आऊंगा यह पंक्ति की सिर्षक कविता की है यानि कविता की पंक्ति भी एक्जाम में पूशी जाती है आपको कविता भी याद होनी चाहिए लोट कर आऊंगा फिर तो कि कवी जो है वो बंगाल के रहने वाले हैं उनका जन्म इस बार बंगाल में हुआ है और वो सोच रहे हैं कि अगले जन्म मनुस न सही कम सकम कुछ न कुछ बनके तो हंस सारस कववा धान के खेत ऐसे बहुत सारी एक्जाम्पल देते हैं कि वो बनके मैं जरूर यहाँ पे आऊंगा ही आऊंगा ठठे विदेशी ठाट सब वन्यो देश विदेश सबने हुँ जिन में न कहुँ भारत य तालेश या पंक्ती किस सीर्शक कविता से है तो स्वदेशी से गुंजन किस कवी की रशना है सुमित्रा अनंदन पंत की कवी सुमित्रा अनंदन पंत की अनुसार कौन अपने घर में प्रवासिनी बनी हुई है तो बनी हुई है भारत माता उनकी कविता है भारत माता ग्राम बासने निम्न में से रामधारी सिंग दिनकर की रचना कौन है तो हूं कार रेनर मारिया रिलके के पिता जी का नाम क्या था उनके पिता जी का नाम था जोसेफ रिलके देखिए पिता जी का नाम पूछा गया कहीं माता जी का भी पूछा जाएगा लाइफ एंड सौंग्स कविता संकलन किसकी रचना है रेनर मारिया दिलके की लौट कर आऊंगा फिर सीर्षक कविता के अनुवादा का नाम क्या है पर्याक्षूल यह जो कविता लिखी गई इसकी ओरिजन भासा हिंदी नहीं थी हिंदी भासा में इसको कनवर्ट किया गया कनवर्ट करने वाले का नाम है पर्याक्षूल हिरोशीमा सीर्षक कविता के कवी का नाम क्या है सचिदानन्द हिरानन्द वासायन अगय अगयाई का जन किश वर्स हुआ था 1911 इस्वी में हीरोशीमा शीर्शक कविता किसका चित्रन करती है आधूनिक सब्वेता की दुर्दान्त मानिम्य विभीशिका का दस नमबर कोशन देखते हैं अक्षर ग्यान शीर्शक कविता में अंगा के ड़ को बेटा क्या समझ जाता है बेटा इसको मा समझता है तो 20 कोशन हो गए है इसके अभ हम आगे बढ़ते हैं 21 नमबर में 21 नमबर में यहां से व्याकरन का पोशन शुरू होड़ा है कि परभाव सब्द कौन सा लिंग है ये है पुलिंग आम्र सब्द क्या है आम्र का मतलब क्या होता है मैंगो यानि आम, ये आम्रसव तत्सम है भगवान सब्द का इस्तिर्लिंग रूप क्या होगा? भगवती, कारक के कितने भेद होते हैं? कारक के आथ भेद होते हैं, बहुत सिंपल है स्याम कलम से लिखता है किस कारण का किस कारक का उधारन है तो आप लोग जानते हैं करता ने कर्म को करन से जोड़ने का काम हो रहा है तो करन करत नदी सब्द का बहु बचन क्या होगा नदियां होगा अब इधार आते हैं लेखक सुजाता का वास्तविक नाम क्या है ऐसरंगराजन कौन पापाती को अकेली छोड़ कर नहीं जाना चाहती थी ये कहानी से कोश्चन है वल्ली अम्माल वल्ली अम्माल के गाउं का नाम क्या था मूंडाडी पट्टी धरती कब तक घुमेगी सीरसक पाट में सीता क्या देखकर रुवासी हो गया रुवासी यानी की रोने जैसा चहरा बन गया रो नहीं रही है लेकिन रोने जैसा चहरा बन गया तो अपना काला ओढ़ना देखकर धरती कब तक घुमेगी सीरसक पाट में सीता के बड़े लड़के का नाम क्या था कैलाश 27 नमबर कोर्शन फिर से व्याकन पोर्शन है सूर्य सब्द का इस्तिरलिंग रूप क्या होगा सूर्या सब्द जब किसी वाक्त में पिरोध ये जाते हैं तब वे क्या कहलाते हैं पद यह मेरा छोटा भाई अमित है किस सर्वनाम का उधारने निश्चय वाचक का क्यों है क्योंकि ये जो वक्ता है जो बोल रहा है वो स्योर है कि ये मेरा छोटा भाई अमित है तो निश्चय वाचक सर्वनाम दुखी लोगों की मदद करो यह किस विशेशन का उधारन है गुन वाचक विशेशन का इधार आते हैं वह खा चुका था किस काल का उधारन है भूत काल का यानि खा चुका था किसी समय बीते हुए समय में उसने खाया था तो ये भूत काल का उधारन है उत्पत्ती की द्रिष्टी से सब्द के कितने भेद होते हैं चार वह सब्दांस जो किसी सब्द के पूर्व जोडा जाता है वह क्या कहलाता है सब्द के पहले जोडा जा रहा है वो कहलाता है उपसर्ग और जो सब्द के पीछे जोडा जाता है वो कहलाता है प्रत्य सुजान सब्द में उपसर गया अब देखिए दोस्तों अभी हमने पड़ा है जो किसी सब्द के पूर्व यानि पहले जोड़ा जाता है तो ये हो जाएगा सुजान सुमहर्शू का जुआ करनो तो सु समझाता सब्द में प्रत्या क्या है? समझाता जो है, पीछे जोड़ा जाता है तो देखिए, ओता, जोता, ये तो है नहीं, ता होगा नहीं, ता तो यहाँ पे समझाता में अगर हम ध्यान से देखे तो यहाँ पे ओता ही होगा, ता नहीं होगा, ओता होगा अपेक्षा सब्द का विशेशन क्या होता है उपेक्षित इधार आते हैं बगम्मा क्या बेश्ती थी बगम्मा दही बेश्ती थी चैप्टर का नामी है दही वाली मंगम्मा या बात अच्छी नहीं लगती कि मा महीने भर इधर उधर लुड़कती रहे या बात किसने कही तो ये धरती कब तक घुमेगी चैप्टर की लाइन है और या बात बोली कैलाशने जो कि सीता का बड़ा पुत्र है दहते विश्वास सिर्शक पाठ के रशनाकार का नाम क्या है साथ कोडी होता जो कि उरीसा के हैं वहीं पर बार की ये चिंता होती है ऐसी कंडीशन आती है और उन्हीं को देखकर नोंने ये श्टोरी की रशना की है दहते विश्वास सिर्शक पाठ में किस बांध के तूटने की बात कही गई है दलेई बांध की मंगू की बड़ी बहन का नाम क्या है कमू संधी का समान अर्थ क्या होता है तो मेल होना परमेश्वर कौन सा समास है कर्मधार है शिव पार्वती कौन से समास है द्वंद समास है वाके के उस भाग को जिनमें एक से अधिक पद परस पर संबंध होकर अर्थ तो देते हैं किन्तु पूरा अर्थ नहीं देते हैं वो क्या कहलाते हैं पदबंध 50 कोशन हमने कर लिया है अब और आगे बढ़ते हैं 80 कोशन आपसे पूशे जाते हैं हम सारे कोशन एक ही वीडियो में करेंगे ताकि आपको बार बार ढूणना ना पड़े देखिए यहां पर हम आ गए हैं फिर से जाकन पूर्शन में वाकिफ सब्द का अर्थ क्या है इसका अर्थ है परिचीत परिचीत होना कितने वर्ष की उम्ड में लिपजिंग विश्व विद्याले में मैक्स मूलर ने संस्कृत का अध्यन आरंब कर दिया था 18 वर्ष की उम्ड में हक्स क्या थे हक्स वनस्पति वैज्ञानिक थे निवन्स विद्या का संबंध किसे है मानव विज्ञान से human science से काम सूत्र के रचैता कौन है वासायायन शिक्ठक का अर्थ क्या होता है सिक्ठक इसका अर्थ होता है मूम देखिए दोस्तो ये जो मीनीन पुशे जा रहे हैं वो आपके चैप्टर के जो चैप्टर हैं हिंदी के उसके पीछे में वर्ड मिनिंग दिये वे रहते हैं सब्दार्ग दिये वे रहते हैं यह उसे से पूशे जा रहे हैं जो जो हार्ड वर्ड है इस तरह से यह कोशन पूशे जा रहे हैं आप इसका अनुमाल लगा सकते हैं 66 नंबर में आते हैं आविन्यों क्या है इसाई मठें बहु वचन नाम में हो या 12 में हो दोनों क्लास में पुशे जाते हैं लेखक विनोत कुमार सुक्ल को सुल्क लिखा हुआ यहां पे सुक्ल होगा को साहित अकादमी पुरसकार किस वर्ष प्राप्थ हुआ था 1990 स्वी में नौबत खाने में इबादत सीर्शक पार साहित की कौन विदा है तो य व्यक्ति चित्र किसी व्यक्ति के बारे में करेक्टर इसके चुनका खीचा गया यह विधा का एक ध्यान रखेगा यह आप सब चैप्टर का कर लिजेगा हम तो करवाएंगे ही पूछा जाता है यह कभी यह निबंध है ऐसे है या फिर यह व्यक्ति चित्र है एक आंकी है इस तरह से कोई संस्कृति जिन्दा नहीं रह सकती अगर वह दूसरों की संस्कृति का चा करने की कोशिस करती है यह तो चैप्टर के 20 से आपको पूछा जा रहा है यह हो गया बहिसकार कोई संस्कृति जिन्दा नहीं रह सकती अगर वह दूसरों की संस्कृति का बहिसकार करती है यानि उसको अस्विकार करती है उसको हानी पहुचाती है चोट पहुचाती है मराथी नेपाली और नेवारी भासाओं की लिपी क्या है देव नागरी नागरी लिपी सीर्चक पाठ कहां से लिया गया है भारतिय लिपियों की कहानी से निर्मला कौन थी निर्मला कि रशना है अमर कांत की वर्नों के उचारन सम्मूह को क्या कहते हैं वर्नमाला भा का उचारन अस्थान क्या है कोश्ट ल कौन वेंजन है बहुत तीजी जी कोशन है अंथस्ट वेंजन किसकी अंतिमध्वनी स्वर होती है मुक्ताक्षर की महासर सब्द का संधी विछीर क्या होता है महा प्लस आ से एथेंस किस महा देश में है एथेंस जो है ग्रीस में है और ग्रीस आप लोगोंने पढ़ा होगा हिस्टरी में ग्रीस आता है एक में टॉल्स्ट्टवाइ कौन थे लिया तॉस्ट्टवाइस जिनकी एक पुस्त क्या वार एंपीस बहुत ही फेमस पुस्त क्या धैय कर पांसे के दिखल it यानि human life whole human life से यह संबंध रखती है साहित है literature है एक मात्रिक उच्छारण को क्या कहते हैं हर्ष अक्षत्रग्या कौन सा विंजन है सैंजुक्त विंजन है निम्न में से सुद्ध कौन है यह तो आपको पता लगाना पड़ेगा देखिए कवी इत्री यह तो सुद्ध है क्यो उचाई नहीं होगा क्योंकि उचाई में यहां दुर्गुकार होगा आगे बढ़ते हैं तो हम सी और डी को देखते हैं तो अंत्राक्ष्री यह गलत है चहार दिवारी यह सही है निम्लिकित विराम चिन्नों में विस्मयाधी बोधक चिन कौन है यानि मार्क ओफ एक्ष्ल प्रकार का मतलब होता है इंटर्व्यू रश्मी वाजपैने जो की इनकी ही एक सिस्या थी बिर्जु महराज का जन्म किस वर्ष हुआ था 1938 सिस्वी में जिन संग्याओं से एक ही प्रकार की वस्तुमों अथ्वावेक्तियों का बोध हो उन्हें क्या कहते हैं उन्हें कहते ह जाती वाजप संग्या असी कोशन आपको बनाने होते हैं एक्जाम में आता सो है देखिए हम आ गए हैं 81 नंबर कोशन पे अब आप ध्यान से मिलाते जाएए कि आपकी तैयारी कितनी है जिस वाक में एक किडिया होती है और एक करता होता है उसे कौन सा वाक कहते हैं उसे कह सरल वाक के तीन बेद होते हैं सरल वाक मिस्र वाक रसायुक्त वाक निमलिखित में से सुध्वाक के कौन है देखिए यहां पर सुध्वाक को पहचानते हैं या काना आपकी भूल है थोड़ी देर बाद वे वापस लोटा है चरखा कातना चाहिए तो यहां पर हो जाएगा सुध्वाक कि किसी आदमी को भेज दो इक्छा सब्द का पढ़ियावाची क्या होता है पढ़ियावाची यानि समान अर्थी सब्द समान अर्थ रखने वाला सब्द तो इक्छा सब्द का हो जाएगा आपका यहां पर अभिलाशा आधुनिक सब्द का विलूम क्या हो जाएगा बहुत तीजी है प्राचीन क्या खाया किस किर्या का उधारन है ये उधारन है सकर्मक किर्या का भीम्राम बेदकर के शिंतने उम्रशनात्मक के वेक्ती कौन थे तो बुद्ध भी थे जोतिवा फूले भी थे कवीर भी तेन में सभी और आपको पता होगा कि भीम्राम बेदकर ने बहुत धर्म भी अपनाया था किनकी रशना है भीम्राम बेदकर की लेखक नलिन विनोचल सर्मा की माता का नाम क्या था देखिए उस जगह पिता का नाम पूशा गया था इसे का माता का पूशा गया माता पिता का नाम पूशा ही रहता है अगर भाई बहन भी दिया हो मित्र दिया हो उसका भी नाम पूशा जाता है तो उनकी माता का नाम था रतना वली शर्मा सेंस सहाब की लड़कियां कैसी है बड़ी ही सुसील है बड़ी सुसील है उनकी सारी बेटियां सिर्फ इकलौता बेटा है जो की बहुत ही बदमास है और सब को बदमास करते रहता है और इस कारण अंत में बहुत मार भी खाता है और अपने दांत भी तुरबाता है मदन किसका बेटा था तो गिर्धर का बेटा था इधार आते हैं स्वेद से उत्पन होने वाले के लिए एक सब्द क्या होगा यहां पर पूछा जा रहा है एनेक सब्दों के लिए एक सब्द यानि देखिए एनेक सब्द दिये गए हैं और आपको कोई एक सब्द इसके लिए बताना पड़ेगा स्वेद दज अपना किया पाना मुहावरे का क्या मतलब होता है कर्म का फल भोगना विद्वा सब्द का विलोम सब्द क्या होगा तो विद्वा किसे कहते हैं जिसका पती मर गया हो तो उसका उल्टा हो जाएगा जिसका की पती जिन्दा हो तो यह होगा सद्वा रात सब्द का पढ़ियावाची सब्द क्या होगा पढ़ियावाची यानि समानार्थी सब्द समान अर्थ रखने वाले सब्द रजनी बिना अंकुष का के लिए एक सब्द कौन है जिस पर कोई अंकुष नहीं लगा होता है उसको करते हैं निरंकुष या अपने हिस्ट्री में चैप्टर वन में पढ़ा होगा कि लुईस सोला वहां जो है एक निरंकुछ रा जाता क्योंकि उस पर किसी का अंकुछ नहीं था वहां पे रास्त अंद्र था फूप फूप कर पैर रखना मुहावरे का अर्थ क्या होता है यानि सोच विचार कर काम करना ऐसे नहीं कि हमने सीधे काम करने के लिए चलते बहुत अच्छे से सोचेंगे फूप फूप कर पैर रखेंगे देखेंगे कि ये कदम सही है की नहीं हम सही करने जा रहे हैं की नही किर्या का मूल क्या होता है धातू शीवम आ रहा होगा या किस काल का उधारन है शीवम आ रहा होगा या उधारन है वर्तमान काल का जिसका कर्म हो या जिसके साथ कर्म की संभावना हो उसको क्या कहते हैं उसको कहते हैं सकर्म के लिए दोस्तों इसका पूरा अब्जेक्टिव कंप्लीट हुआ वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें जितन चैनल को विजिट कीजिए ताकि आपके एक्जाम में बहुत अच्छे माक्सा है